हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ में। आज हम बात करने वाले हैं Tine Agro के बारे में, जो बहुत ही एक अच्छी कंपनी है और फिलहाल जो उसमें आपको लोअर सर्किट ही देखने को मिल रहा है। अगर बात करें तो इसकी कंपनी के बारे में तो देखिए इसमें चांसेस थे कि अपर सर्किट आज से स्टार्ट हो जाए, लेकिन लेकिन जो लोअर सर्किट है उसकी वजह के बारे में भी बात करेंगे और जो क्यों इसमें अभी लोअर सर्किट और देखने को मिल सकता है आपको। देखिए Tine Agro की अगर आज की बात करें तो आज भी देखिए अट्ठाईस रुपये पचासी पैसे पे फ़िलहाल आज जो है ओपनिंग दी थी और उसी पे अभी फ़िलहाल जो है आपको लोअर सर्किट में ही देखने को मिल रहा है। पिछली क्लोजिंग तीस रुपये पैंतीस पैसे पे थी और इक्कीस के हाई की बात करें और लो की बात करें और ओपनिंग प्राइस की बात करें तो तीनों के तीनों जो प्राइस हैं वो तीनों ही सेम है। अगर कंपनी के और के बारे में बात करें तो देखिए कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो सिर्फ 16 करोड़ का, यानी कि 16 करोड़ का ही जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है और 20 दिन की एवरेज वॉल्यूम वो 2 लाख शेयर्स की है। 20 दिन की एवरेज डिलीवरी की बात करें तो 1,48,000 शेयर्स की जो है 20 दिन में एवरेज डिलीवरी जो है उठाई गई है। फेस वैल्यू की बात करें तो 10 रुपये है और बुक वैल्यू पर शेयर जो है वो देखिए माइनस में 1.32 है, यानी कि एक रुपये की भी कीमत नहीं है अगर इस ये कंपनी जो है दिवालिया हो जाती है तो। देखिए अपर सर्किट लिमिट भले ही इकतीस रुपये पचासी पैसे की हो, लेकिन जो बुक वैल्यू पर शेयर है वो नेगेटिव है। पी रेशियो की बात करें तो 262.43 है। डिविडेंड कोई भी प्रोवाइड नहीं करती है कंपनी, क्योंकि देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन इतना ज़्यादा नहीं है कि कंपनी आपको डिविडेंड पे करे या बोनसेस पे करे। अगर कंपनी ग्रोथ करती है, प्रॉफिट लेके आती है, रिवेन्यू जनरेट कर पाती है, तो उसकी वजह से मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ेगा और आपको आने वाले दिनों में जो है प्रॉफिट के साथ साथ आपको डिविडेंड और शेयर स्प्लिट बोनस जो भी हैं वो देखने को मिल सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है ताकि मैं और अच्छी वीडियो आप सबके सामने पेश कर सकूं। तो चलिए सबसे पहले टेक्निकल चार्ट की बात करते हैं। तो देखिए ये स्टॉक जो है बहुत भाग भी चुका है, लगभग साठ रुपये बासठ रुपये तक जा चुका है और वहाँ से ये स्टॉक गिरते गिरते अभी आधा हो चुका है, यानी कि साठ से गिर के अभी उनतीस रुपये पे आ गया है। क्योंकि और जब से लोअर सर्किट लगा है तो आप देखिए वॉल्यूम देखिए, कोई भी ग्रीन कैंडल के बाद जब तक अपर सर्किट लग रहा था वहाँ तक आपको ग्रीन कैंडल शो हो रही है, लेकिन जब से लोअर सर्किट लगा उसके बाद से आपको कोई भी कैंडल इसमें शो नहीं हो रही, यानी कि वॉल्यूम जो है वो सिर्फ ना के बराबर आ रहा है और जब तक वॉल्यूम नहीं आएगा तब तक ये स्टॉक आपको अपर सर्किट में जाते हुए नहीं देखने को मिलेगा। अभी गिरावट और भी हो सकती है इसमें अभी, क्योंकि देखिए कोई भी न्यूज़ जो है सामने नहीं निकल के आ रही है कि जिसकी वजह से इस स्टॉक में आप भाग आ, मतलब भागता हुआ देख सके इस स्टॉक को आप। अगर देखिए आरएसआई लेवल की बात करें तो आरएसआई लेवल की बात करते हैं तो वो देखिए बाइंग जोन में आ गया, यानी कि जो रेक्टेंगल आपको दिख रही है नीचे उसमें जो है आरएसआई लेवल बिल्कुल बाइंग जोन के स्टार्टिंग पे आ गया, यानी कि आपको हो सकता है इसमें कल से परसों से मे बी एक दो दिन में आपको अपर सर्किट देखने को मिल भी सकता है। और जिन लोगों के पैसे इसमें इन्वेस्ट इन्वेस्टेड हैं हो सकता है उनको प्रॉफिट स्टार्ट हो भी जाए और नए जो इन्वेस्टर्स हैं वो अपनी एंट्री भी ले सकते हैं जैसे ही अपर सर्किट लगेगा। और अगर देखिए आर वी जी लेवल की भी बात करें तो वो भी देखिए बहुत ज़्यादा गिर गया है और बाइंग जोन में आ गया है, क्योंकि देखिए नेगेटिव में तो नहीं गया, अभी नेगेटिव में जाके जीरो परसेंट से भी नीचे चला गया है वो। और आर एस I level जो है बिल्कुल ही बाइंग जोन में आ गया है, यानी कि आप अपनी फ्रेश एंट्री भी ले सकते हैं। अभी आपको एक दो दिन में हो सकता है कल से भी आपको अपर सर्किट इसमें देखने को मिल सकता है। अगर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल की बात करें तो देखिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट जो है तीस रुपये पैंतीस पैसे के, और इन दोनों चीज़ों से जो है स्टॉक नीचे आ गया है, अभी अट्ठाईस रुपये पचासी पैसे पे आ गया है, यानी कि और रजिस्टेंस और सपोर्ट तीनों दोनों चीज़ें जो हैं वो टूट चुकी हैं और अभी इसमें जो है आपको अपर सर्किट भी देखने को मिल सकता है कल या परसों में। अगर प्राइस वॉल्यूम की बात करें तो देखिए तीन मंथ में इस स्टॉक ने लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट के करीब के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। और वॉल्यूम एनालिसिस आप करेंगे तो देखिए आज की बात करते तो सिर्फ नौ हज़ार वॉल्यूम मतलब आया है आज की डेट में अगर बात करें तो, कल की बात करें तो सिर्फ पंद्रह हज़ार का वॉल्यूम था और एक वीक की एवरेज की बात करें तो सिर्फ तेरह हज़ार शेयर्स का वॉल्यूम जो है इसमें हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिला है। तो सबसे बड़ी वजह यही है कि स्टॉक में जब तक वॉल्यूम नहीं आएगा तब तक ये स्टॉक आपको भागते हुए देखने को नहीं मिलेगा। अगर देखिए कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की बात करें तो कोई भी कम्युनिटी में एक परसेंट भी ये नहीं कह रहा है कि आप इसको बाई करके चलिए अभी, क्योंकि देखिए लोअर सर्किट इतना लंबा चल गया है कि जिसकी वजह से स्टॉक जो है बहुत ही ज़्यादा गिर गया है। और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की बात करें तो इस स्टॉक को सबकी राय ये है कि सेल करने की ही राय दी जा रही है, लेकिन सेल भी किसको करेंगे आप जब तक अपर सर्किट में नहीं जाएगा, कोई बाइंग में ऑर्डर लगाएगा नहीं, और जिसकी वजह से आपको ये स्टॉक अभी भी लोअर सर्किट में ही देखने को मिल सकता है। अगर फाइनेंशियल की बात करें तो देखिए इक्विटी जो है यानी कि डेप्ट ऑन इक्विटी, यानी कि पिछले सालों के मुकाबले अब की बार 2021 में वो है और भी ज़्यादा बढ़ गया है। यानी कि अगर 2017 में बात करें तो एक करोड़ तेरह लाख का था, ये घटते हुए पीछे उससे अगले साल 18 में 77 लाख का हुआ और फिर 19 और 20 में दोनों सालों में ये जो है 99 लैक्स का रहा। और अब की बार 2021 जो गया है उसमें इसका डेप्ट ऑन इक्विटी जो है बढ़ के एक करोड़ अड़तीस लाख हो गया, यानी कि वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अगर देखिए प्रॉफिट की बात करें तो कोई भी चार्ट पे आपको कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होगा, सिर्फ जीरो ही दिखाई दे रही है, यानी कि प्रॉफिट कंपनी ने सिर्फ एक पैसे का भी नहीं किया है, क्योंकि कंपनी पे जो है डेप्ट बढ़ता ही जा रहा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो देखिए प्रमोटर्स के पास कोई भी होल्डिंग नहीं है, यानी कि जितना भी पैसा लगा है वो सिर्फ जनता का ही पैसा लगा हुआ है। तो कोई भी स्टॉक चूज करने से पहले कम से कम इतनी रिसर्च जरूर करें कि उसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग है या नहीं है, क्योंकि प्रमोटर्स की होल्डिंग का होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं होगी तो इस कंपनी को कोई भी नहीं चला सकता, सिर्फ पब्लिक के पैसे पे ये कंपनी जो है चल रही है। और उसके नुकसान ये हो रहा है कि अब आप देख सकते हैं कि इसमें लोअर सर्किट, अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग होगी तो आपको बहुत ही जल्दी इसमें अपर सर्किट भी देखने को मिल सकता था। अगर होल्डिंग की बात करें तो देखिए 2020 में 27% होल्डिंग थी इसकी प्रमोटर्स के पास, और लेकिन 2020 के बाद से अभी तक पूरा 2021 चला गया, उसमें कोई भी होल्डिंग जो है प्रमोटर्स के पास नहीं है, सारा का सारा इसमें जो पैसा लगा हुआ है वो सिर्फ पब्लिक का लगा हुआ है।
अगर तो मतलब जितना जल्दी हो सके आप इसको अपर सर्किट में जाते ही आप इससे निकल भी सकते हैं और इन, अपनी एंट्री भी ले सकते हैं, क्योंकि देखिए इन्वेस्टर्स जो हैं उनका खुद का कमाया हुआ पैसा है, लेकिन प्रमोटर्स इसमें बिल्कुल भी ना के बराबर है, कोई भी प्रमोटर नहीं है। तो इस जनता का पैसा सारा का सारा, और पता नहीं है कि इस स्टॉक को कब आगे जाना है और कब पीछे आना है, कि कब लोअर सर्किट लग जाए कब अपर सर्किट लग जाए, कोई कुछ कह नहीं सकता है। अगर आप चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।